हलो गाइज विल्कम बेक टू मैं चैनल तो दोस्तो आज हम बनाने वाले हैं फूल गोवी के पकोडे तो अभी फूल गोवी मार्केट में बिल्कुली नया आया है तो आप जल्दी से जल्दी फूल गोवी लेके आईए और बनाईए फिर फूल गोवी के पकोडे क्योंकि अभी के टाइम के फूल गोवी में बहुत ही जादा टेस्टी बनता है तो अभी के टाइम पे जल्दी से जल्दी फूल गोवी लेके आईए और बनाईए उसके पकोडे तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट तो अभी आप देख सकते हैं फूल गोवी हमने पूरा मीष्ञापल के आता भी अईड कर लिया जिससे थोड़ा ये करिस्पी बनें ूहँ हमने मिर्ची के चोटे चोटे पीज और प्याज के च्चोटे चोटे पीस बना लिया और वहंने इसमें अड़ कर दिया धनिया पत्ता छोटे छोटी पीज बना के अड़ कर लेना है तो अभी हम इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर अड़ कर लेंगे अब थोड़ा सा हल्दी अड़ कर लेंगे अब हम इसमें थोड़ा लाल मिर्च पाउडर अड़ कर लेंगे अब हमें इसमें नमक एड़ कर लेना है तो नमक स्वादनुसार अपने हिसाफ से एड़ कर लेना है और अभी हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है अब हमें इसमें पानी एड़ करके फिर मिक्स करना है तो देखें हमने इसमें पानी एड़ कर दिया अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे बहुत अच्छी तरीके से तो अभी आप देख सकते हैं हमने तेल गरम कर लिया है और अब हमें इसमें पाकोड़े एड़ कर लेना है तो देखें छोटे छोटे गोला हमें बना लेना इस तरीके से और इसमें एड़ कर लेना है तेल में तो दिखी जितना जगा था सारा हमने सारे पर याइड कर लिया है अब इसमें जगा नहीं बचा है तो अब इसको हम धिरी-धिरी फ्राइ करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ रहा है इसमें अभी रेड रेड कलर आ रहा है अभी दो मिनिट में यह अच्छे से बनके तियार हो जाएगा फिर हम इसे निकाल के खा सकते गरम-गरम पकोड़े तो दोस्तों अभी हमारे पकोड़े रेडी हो गया है बनके अभी हम इसको निकाल लेते हैं अभी सारे को निकाल के फिर आपको दिखाते हैं तो दोस्तों अभी आप लोगों को एक फाइनल लुक दिखा देते हैं कि कैसा बना है यह तो इस तरीके से देखे पकोड़े बना है तो वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर अगर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल नॉटि दोपे